Hello everyone, welcome to my channel. आज मैं बना रही हूँ Fruit Custard. इसे बनाने के लिए मैंने हाफ़ लीटर फुल क्रीम दूध लिया है, इसे उबालने के लिए रख दिया है। इसमें मैंने दो बड़ा चम्मच शुगर डाला। शुगर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग रखें। अब एक बड़ा चम्मच मैंने हल्का गर्म दूध लिया है, इसमें दो चम्मच मैं वनीला कस्टर्ड पाउडर को अच्छी तरह से मिक्स कर रही हूँ। इसे इतनी अच्छी तरह से मिक्स करें ताकि इसमें कोई लम्स ना रहे। ये देखिए, ये कितनी अच्छी तरह से मिक्स हो गए हैं। अब इस उबलते हुए दूध में थोड़ा-थोड़ा इस मिक्स को डालते जाना है और अच्छी तरह से चलाते जाना है। अब इस कस्टर्ड मिक्स को डालने के बाद करीब चार पाँच मिनट हमें अच्छी तरह से दूध को पकाना है। ये देखिए कितनी अच्छी तरह से पक रहे हैं और दूध थोड़ा-थोड़ा गाढ़ा भी हो रहा है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ दो चम्मच फ्रेश मिल्क क्रीम। इससे हमारी, हमारा कस्टर्ड जो है खूब क्रीमी सा बनकर तैयार होगा, इसलिए फ्रेश मिल्क क्रीम ज़रूर डालें और इसे अच्छी तरह से मिक्स करें ताकि ये दूध में अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। अब इसकी कंसिस्टेंसी देखिए कितनी अच्छी और परफेक्ट हो गई है। अब गैस को बंद कर देना है क्योंकि ठंडा होने के बाद ये थोड़ा और गाढ़ा होगा और फ्रीज़ में जाने के बाद थोड़ा और सेट हो जाएगा। तो अब मैं गैस को बंद कर दे रही हूँ। ये देखिए करीब पंद्रह मिनट हो गए हैं, कस्टर्ड अच्छी तरह से ठंडा हो गए हैं। अब मैं इन्हें एक बाउल में ढाल रही हूँ। अब फ्रूट्स में मैंने आधा कटोरी बेदाना लिया है, आधा कटोरी ग्रेप्स लिया है और आधा बनाना लिया है, आधा एप्पल लिया है। इन सबको मैंने छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया। अब इन्हें अच्छी तरह से मैंने मिक्स कर दिया है। अब देखिए इसकी कंसिस्टेंसी कितनी अच्छी हो गई है। फ्रीज़ में जाने के बाद ये थोड़ा और सेट होगा। तो अब इसे फ्रीज़ में रख देना है दो से तीन घंटे के लिए। अगर आपको जल्दी है तो आप फ्रीज़र में भी इसे रख सकते हैं। ये देखिए फ्रीज़ में रखने के बाद ये कितनी अच्छी तरह से सेट हो गया है। अब इसे ऊपर से आप चाहें तो ड्राई फ्रूट से या फिर फ्रूट से इसकी गार्निशिंग कर सकते हैं। अगर आपको इससे भी थिक कस्टर्ड चाहिए तो आपको क्या करना है, बस जैसे मैंने हाफ़ लीटर दूध में दो चम्मच फुल कस्टर्ड पाउडर लिया, आपने तीन चम्मच कस्टर्ड पाउडर ले लेना है, तो आपका कस्टर्ड इससे भी ज़्यादा थिक बनकर तैयार होगा। हमारी रेसिपी आपको पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।